दोस्तों TECHSUP TOOLZ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज के इस video में हम लोग बात करने वाले हैं triller application के बारे में। दोस्तों एक एडिटिंग एप्लीकेशन है जिस पर आप काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार वीडियोस एडिट कर सकते हैं और अपलोड भी कर सकते हैं। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि ऐसी वीडियोस में लेके आता रहता हूँ। और दोस्तों इस video को एंड तक देखें, क्योंकि इस video में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है और कैसे अच्छी तरीके से यूज़ करना है। तो गाइस सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर पे जाके triller सर्च करना है जिसका कुछ ऐसा लोगो है, या फिर इसे आप मेरे डिस्क्रिप्शन के लिंक से भी इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद आपको ओपन पर क्लिक कर देना है। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल जाएगा। सबसे पहले आपको अपनी प्रोफाइल बनानी है। प्रोफाइल बनाने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको साइन अप या लॉगिन पर क्लिक कर देना है। अब गाइज यहाँ पर लॉगिन करने के छः तरीके आते हैं। आप फेसबुक से कर सकते हैं, ट्विटर से कर सकते हैं, इंस्टाग्राम से कर सकते हैं, स्नैपचैट, फ़ोन नंबर और ईमेल एड्रेस से कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं फ़ोन नंबर से कर लेता हूँ। तो गाइज़ यहाँ पर मैंने अपना फ़ोन नंबर फिल कर दिया। अब वेरीफाई फ़ोन नंबर पर क्लिक कर देना है। अब गाइज़ आपके नंबर पर ओटीपी आ जाएगा, आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका अकाउंट बनकर तैयार हो जाएगा। आपको अपनी प्रोफाइल एडिट करनी है। प्रोफाइल एडिट करने के लिए आपको एडिट प्रोफाइल पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल जाएगा। अगर आपको अपना नाम डालना है तो यहाँ से डाल सकते हैं। यूज़र नेम चेंज करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। ईमेल अपना डालना है तो यहाँ से डाल सकते हैं और अपने बारे में कुछ लिखना है तो बायो में लिख सकते हैं। अब दोस्तों नीचे की तरफ आपके सामने और भी ऑप्शन आ जाते हैं। इंस्टाग्राम आईडी अपनी लिंक कर सकते हैं, स्नैपचैट आईडी लिंक कर सकते हैं। अगर आप अपनी कवर फोटो लगाना चाहते हैं तो यहाँ से लगा सकते हैं। अकाउंट प्राइवेट करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं और रिसीव स्पॉन्सरशिप, रिसीव नोटिफिकेशन वो भी ऑन ऑफ कर सकते हैं। आप नीचे की तरफ आ जाए तो आप अपने फेसबुक फ्रेंड्स को भी यहाँ पर ढूंढ सकते हैं और सर्च कॉन्टैक्ट्स भी कर सकते हैं। अब दोस्तों इस वाले इंटरफेस पे आपके जितने फॉलोअर्स होंगे वो यहाँ पर शो करेंगे, जितनों को आप फॉलो कर रहे होंगे वो यहाँ पर शो करेगा और जितनी आपने पोस्ट डाली होंगी वो यहाँ पर शो करेगा। अब गाइस बात कर लेते हैं होम पेज की। होम पेज के ऊपर की तरफ आपको तीन कैटेगरीज दिखाई देंगी, following, music and social. Following में आप जिन्हें फॉलो कर रहे होंगे उन्होंने जो वीडियोस डाली होंगी वो सारी यहाँ पर शो करेंगी। जितनी म्यूजिक वीडियोस होंगी वो यहाँ पर शो करेंगे और जितनी सोशल वीडियोस होंगी वो यहाँ पर शो करने लगेंगी। अब दोस्तों अगर आपको अपने किसी मनपसंद सेलिब्रिटी या दोस्त को सर्च करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। अब दोस्तों नीचे के ऑप्शंस की बात कर लेते हैं। नीचे के ऑप्शंस में यहाँ पर दिखा रहा है सबसे पहले सेलिब्रिटीज़ भी बहुत सारे हैं, मैं आपको ये बता दूँ तो यहाँ पर अरमान मलिक की प्रोफाइल शो कर रही है। यहाँ से आप इन्हें फॉलो भी कर सकते हैं, इस पर व्यूज़ कितने हैं वो देख सकते हैं और जितने लाइक्स है वो यहाँ पर शो करेगा। अब अगर आप इस video को लाइक करना चाहते हैं तो यहाँ से लाइक भी कर सकते हैं, कमेंट करना चाहते हैं तो कमेंट भी कर सकते हैं और यहाँ पर थ्री डॉट का भी ऑप्शन आता है कि आप इनकी म्यूज़िक भी चूज़ कर सकते हैं जो इन्होंने म्यूज़िक इस video में चूज़ करी है। फॉलो कर सकते हैं अरमान मलिक को। इस video का यूआरएल जो है वो कॉपी कर सकते हैं। अगर video आपको गंदी लगती है या कोई गंदा कंटेंट डाला है इन्होंने या किसी ने भी, तो आप रिपोर्ट भी कर सकते हैं। अब दोस्तों बात आ जाती है सर्च वाले ऑप्शन की। तो सर्च करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आप किसी का भी नाम डाल सकते हैं, कुछ कैटेगरीज से भी लोगों को सर्च कर सकते हैं और नीचे ट्रेंडिंग लोग आ जाएंगे, रिकमेंडेशन आ जाएंगी। अब दोस्तों नीचे एक ऑप्शन आता है नोटिफिकेशन का, तो आपके पास जितनी भी नोटिफिकेशन आई होंगी वो यहाँ पर शो करेगा।
अब दोस्तों मेन बात आ जाती है कि video kaise बनानी है। तो video बनाने के लिए आपको प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएंगे, आपको सिंपल video यानी सोशल video बनानी है या म्यूजिक के साथ आपको video बनानी है। तो यहाँ पर म्यूजिक के साथ आपको video बनाकर मैं दिखा देता हूँ। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ से आप कोई भी गाना सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर दो कैटेगरीज आ जाएंगी, इस ऐप की ही म्यूजिक यूज़ करना चाहते हैं यानी triller म्यूजिक यूज़ करना चाहते हैं या अपने मोबाइल में जो आपकी म्यूजिक है वो यूज़ करना चाहते हैं। अब यहाँ पर नीचे कुछ कैटेगरीज आ जाएंगी, किस तरीके का गाना आप यूज़ करना चाहते हैं, बॉलीवुड, हॉलीवुड, प्राइड और भी बहुत सारी कैटेगरीज आ जाएंगी। अब नीचे की तरफ पॉपुलर आर्टिस्ट आ जाएंगे, इनके भी आप गाने चूज़ कर सकते हैं और यहाँ पर पॉपुलर गाने जो वीडियोज़ में ज़्यादातर यूज़ होते हैं वो यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपना कोई भी सॉन्ग चूज़ कर लेना है, तो यहाँ पर मेरी आज की मैं चूज़ कर लेता हूँ। उसके बाद आपके सामने लोडिंग होने लगेगी। लोडिंग होने के बाद आपके सामने इंटरफेस खुल जाएगा। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ से आप अपने गाने की पार्ट चूज़ कर सकते हैं जहाँ पे आपको video बनानी है। उसके बाद यहाँ से नीचे से आप अपनी video की लेंथ चूज़ कर सकते हैं और सब कुछ चूज़ करने के बाद आपको फिल्म पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका यहाँ पर कैमरा खुल जाएगा। यहाँ से आप फ्लिप कर सकते हैं कैमरे को, अपनी जो फ्लैश है वो ऑन ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ फिल्टर्स आ रहे हैं, फिल्टर्स यूज़ कर सकते हैं। फिल्टर्स यूज़ करने के बाद आपके सामने यहाँ पर, अ, video की जो स्पीड होगी वो भी सेट कर सकते हैं। video की स्पीड सेट करने के बाद आपको video वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना और आपका सॉन्ग चलने लगेगा। आपको लिरिकल video बना लेनी है। तो गाइज़ यहाँ पर मैंने 15 सेकंड की video बना लेनी है। अब उसके बाद आपको शफल पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ से आप अपनी video की लेंथ फिर से चूज़ कर सकते हैं और अगर video को एडिट करना चाहते हैं तो एडिट वीडियो पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलने लगेगा। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ से आप इमोजी लगा सकते हैं, video में कुछ ड्रॉ करना चाहते हैं ड्रॉ कर सकते हैं, अपना कुछ लिखना चाहते हैं video में तो लिख सकते हैं और यहाँ से सैचुरेशन भी सेट कर सकते हैं। अब नीचे की तरफ कुछ ऑप्शन आ जाते हैं, यहाँ पर शेयर भी कर सकते हैं, कोलैबोरेशन भी कर सकते हैं। दोस्तों आप नीचे की तरफ आप फिल्टर यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर नॉर्मल, ग्राइंड, काफ़ी ज़्यादा फिल्टर्स हैं, जो आपको अच्छा लगे वो यूज़ कर सकते हैं। अब नीचे की तरफ दोस्तों काफ़ी मज़ेदार मज़ेदार इफेक्ट भी आ जाते हैं। तो इफेक्ट यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे वेवी पर आपने क्लिक किया तो यहाँ पर वेवी video बनने लगी। तो दोस्तों आप जैसे चाहें वैसे यहाँ पर इफेक्ट यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको पूरी एडिटिंग फिनिश करने के बाद आपको डन पर क्लिक कर देना है। डन पर क्लिक करने के बाद आप वापस से उसी इंटरफेस पर पहुंच जाएंगे और आपको फिनिश पर क्लिक कर देना है। फिनिश पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ डिस्क्रिप्शन लिख देना है। यहाँ पर कैटेगरी चूज़ कर लेनी है, कोई सी भी कैटेगरी चूज़ कर सकते हैं, डांस, कॉमेडी, कुछ भी चूज़ कर सकते हैं। अगर, अगर आपको video प्राइवेट करनी है तो video यहाँ से प्राइवेट भी कर सकते हैं और अगर लोकेशन सेट करनी है तो लोकेशन भी सेट कर सकते हैं। उसके बाद आपको पोस्ट एंड सेव पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ से आप काफ़ी ज़्यादा प्लेटफॉर्म पर शेयर भी कर सकते हैं और फेसबुक पर कर सकते हैं, इंस्टाग्राम, स्नैपचैट, काफ़ी ज़्यादा जगह पर कर सकते हैं और अपनी video download भी कर सकते हैं। तो अगर आपको कुछ नहीं करना है या डाउनलोड करना है तो उसके बाद आपको डन पर क्लिक कर देना और आपकी video जो है वो आपके अकाउंट पर पोस्ट हो जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं लोडिंग शो कर रहा है। यहाँ पर दो प्रोजेक्ट भी आ रहे हैं। जो अनफिनिश्ड प्रोजेक्ट होते हैं वो यहाँ पर शो करता है। अगर आप उन्हें डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं, फिर से एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ से एडिट कर सकते हैं, दोबारा चलाना चाहते हैं तो यहाँ से चला सकते हैं और डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो गाइज़ मैं आशा करता हूँ कि आपको सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, सारे फीचर्स समझ आ गए होंगे। तो अगर आपको ये video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे जल्दी से लाइक कर दीजिए और अपने दोस्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much for watching this video and thank you so much for supporting my channel. जय हिंद, जय भारत।